Good evening everyone, welcome back to Manisha Mams class Doubtnut में आप लोगों का सभी का तहे दिल से स्वागत है बच्चो आप लोगों को पता है कि हर Monday, Wednesday, Friday मैं आप लोगों के पास आती हूँ Class 7 के English लेकर हर हमेशा कितने बजे? 4 बजे, MWF में Monday, Wednesday, Friday ठीक है आज हम पढ़ने वाले हैं The Story of Cricket क्या पढ़ने वाले हैं? चाप्टर क्या पढ़ने वाले हैं? हमारा Lesson 1 है कौन से चाप्टर का? Story of Cricket के हैं ठीक है? ठीक है, ठीक है? क्या चाप्टर है? The Story of Cricket ठीक है, अब बच्चो ये जो चाप्टर है Story of Cricket, Exactly मतलब इसमें हम क्या बात कर रहे हैं? इसमें हम बात कर रहे हैं हमारी history of cricket की क्रिकेट जो है बच्चो एक ऐसा game है cricket is one of the forms of many games जो हर कोई खेलता है एक ball से एक bat से और कब शुरू किया गया था बच्चो ये इंगलेंड में शुरू गया था 500 साल पहले start किया गया था बच्चो ये और ये 17th century तक बहुत जादा evolve हो गया था बहुत बतलब हर कोई खेलने लग गया था ठीक है और बच्चो 18th century के बीच में क्या हुआ था जो bat है ना उसको the bat used hockey की तरह होता था ठीक है किसकी तरह hockey की तरह होता था उसकी जो stick थी वो outwards की तरह गर्व थी ठीक है outwards बाहर के side निकले भी थी और जो test matches खेले जाते थे ठीक है और कैसे खेले जाते थे मतलब five days में खेले जाते थे और फिर भी आप सोचो cricket खेलते हो इतने जो five ये draw matches होते है उसमें क्या होता है चार दिन खेल रहे हो पाच दिन खेल रहे हो फिर भी आपका क्या हो सकते है draw आ सकते हैं दोनों equal हो सकते हैं तो ये एक ऐसा game है जो हर कोई बहुत पसंद करता है बहुत evolve हो जाते हैं बहुत involved हो जाते हैं इस game में ठीक है और जो area होता है वो oval shape में होता है और जो हमारा जो oval होता है as well as circular cricket ground भी होता है circular क्या होता है ground होता है ठीक है बच्चों ये आप लोगों को समझ आया मतलब हम पढ़ने वाले है story हमारी किसके cricket के बारे में ही है cricket की क्या history है कैसा रहा है कौन कैसे खेलता है ये सब चीज़े हम लोग इस पर focus करने वाले आज ये chapter बहुत ही interesting है rules पढ़ने वाले है cricket के हर चीज़ पढ़ेंगे chapter को one by one समझेंगे आपको पता है कि आज की class में मैं आप लोगों का भी फिलाल अब जैसे मैंने आपको introduction दे दी आया story of cricket से क्रिकेट की क्या story रही है तो अब मैं आपको introduction के बाद हमेशा मैं quiz लाती हूँ उसके बाद मैं आपको chapter explain करूंगी detailed explanation दूंगी chapter explanation होगी बच्चों फिर आपके पास वापिस से quiz आएगा फिर से chapter explain होगा फिर quiz आएगा ठीक है यह आप लोगों को याद रखना है तो उसी के साथ क्या करना है चलो बढ़ते हैं quiz के उपर तो पहला quiz यह रहा आप लोगों के सामने ठीक है पहला question यह रहा the laws of cricket were drawn up in the laws of cricket were drawn up in option number a b c d correct answer क्या है correct answer क्या है बताईए the laws of cricket were drawn up in चलो second question second question आजाओ नाई चीक है चलो करो चल्दी चल्दी करो अभी तो time है बस होने वाला है बच्चों करो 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 हो गया almost time I believe है ना चलो सी के साथ आते हैं next question पर यह रहा next question cricket differs from other games due to the equipment due to the pitch at it as it takes the longest time to या फिर as it takes the shortest duration चल्दी बताओ यहां पर complete अटा दो यहां पर complete आएगा as it takes the longest time to complete ठीक है as it takes the shorter duration बस करिए due to the equipment due to the pitch as it takes the longest time to complete या फिर as it takes the shortest duration बताओ जल्दी जल्दी यह complete हटा दो यहां पर two complete हो जाएगा करो जल्दी जल्दी करो इसी लिए time दे देती हूं मैं बच्चों आपको क्योंकि literature है literature में time होना चाहिए हो गया चलो बहुत पढ़िए उसी के साथ आतने explanation time पे the laws of cricket were drawn up in ठीक है laws of cricket के कब बने थे lock बन कब बने थे cricket के 1740 में बने थे 1744 में बने थे 1749 में बने थे या फिर 1766 में बने थे correct answer क्या होगा बच्चों इसका option number B 1744 में 44 में क्या हुआ था cricket के laws बने थे तो option option number B is the correct answer option B क्या है correct answer है ठीक है उसी के साथ time लगाता है complete होने में हां introduction में बताया ना कि जो हमारा cricket है बहुत time लगाता है test matches होते है पाच-पाच दिन तक match चलते लेकिन उसके बाद भी क्या होता है उसके बाद भी बच्चों हमारा ये draw आ जाता है और sport है ना बहुत integral part है बच्चों integral मतलब बहुत important है ना sport is an integral part of a healthy life integral मतलब important part क्या है healthy life का अच्छी life जीनी है तो sports खेलना चाहिए हमारी body चलती रहनी चाहिए बहुत integral बहुत important part होता है हमें खेल कूत कलती रहनी चाहिए it is one way in which we amuse ourselves amuse मतलब entertain अपने आपको हम entertain करते हैं यह एक तरीका है जिससे हम अपने आपको खुद को entertain करते हैं compete with each other and stay fit एक दूसे के साथ competition करते हैं compete करते हैं क्या करते हैं compete करके एक दूसे के साथ खेलते हैं, कोई जीतता है, कोई हारता है, है ना, और एक तम तन दुरुस्त रहते हैं, कैसे खेल कूद करके, अमंग the various sports, such as hockey, बहुत सारे sports जैसे की, hockey, football, tennis, इन सब sports में से, जैसे की मैंने बोला, hockey, football, tennis, cricket एक ऐसा है, cricket एक ऐसा sport है, जो बहुत अपील करता है, जो बहुत अट्राक्ट करता है लोगों को, और national entertainment, बतलब हर nationally, हर कोई entertain होता है, उससे हर कोई देखता है, ठीक है, अच्छा, how much do we really know about the game called cricket, हम लोगों को वैसे कितना पता है, वैसे तो आपको पता है, कि हमारे कौन कौन है, हमारे team players, यह है, दो नहीं, पता नहीं कौन कौन, अब तो रेटायर हो गए है, और भी बहुत सारे हैं, है ना, तो लेकिन आप लोगों का फेवरेट कौन सा है, लेकिन क्या आपको इसकी history के बारे में पता है, आपको players तो पता होंगे, लेकिन क्या आपको cricket की कुछ history, कुछ इसकी knowledge है, अगर नहीं है, तो कोई नहीं, बच्चो, मैं आप लोगों को बताती हूँ, ठीक है, चलो, उसी के साथ बढ़ते हैं, next slide पर, चलो, the story of cricket, parts में divided है, है ना, हम पहला part करेंगे, पहला part क्या है, जो cricket है, पहले पढ़ते हैं, चलो, ठीक है, हाई-लाइटर स्टार्ट कर देते हैं, Cricket grew out of the many stick and ball games played in England 500 years ago, 500 साल पहले, 500 साल पहले बच्चो, जो cricket है, stick और ball से invent हुआ है, stick और ball से कहां खेला जाता था, इंगलेंड में खेला जाना था, जाता था, stick और ball से ये खेला जाता था, किस से, stick से, डंडे से खेला जाता था, आजकल यह जो bat दिख रहे है, पिच्चर में उससे खेलते हैं, लेकिन वैसे हम लोग पहले stick से खेलते थे, डंडे से खेलते थ तो है, वो एक old English word है, that simply means stick or club, अच्छा बैट का मतलब क्या होता है, या तो stick होता है, या तो club होता है, है ना, by the 17th century, cricket had evolved enough to be recognizable as a distinct game, ठीक है, पांसो साल पुराना ये पहले invent, मतलब game खेलना शुरू करी थी, ball or stick से, फिर 17th century के दौरान, बच्चो, 17th century तक, जो cricket है, बहुत जा recognizable हो गया, तो उसको हर कोई recognize कर सकता था, एक game हो गई थी, बहुत appealing game थी, हर कोई attract होता था इस game से, till the middle of the 18th century, mid of 18th century तक, bats were roughly the same shape as hockey sticks, 18th century के mid तक भी, जो bats थे, वो कैसी shape होती थी, उनकी hockey sticks के जैसे होती थी, कैसी होती थी, hockey sticks के जैसी होती थी, उनकी क्या होती थी, sticks होती थी bats की, curving outwards, बाहर की तरफ निकल रहे होते थे, कैसे, बाहर की तरफ निकल रहे होते थे, at the bottom, bottom से बाहर की तरफ उनका edge निकल रहा होता था, कोना निकल रहा होता था, there was a simple reason for this, एक simple reason था, the ball was bowled under arm, जो ball थी न, under arm के नीचे मारी जाती थी, ठीक है, इसके नीचे हमारी ball आती थी, along the ground and the curve at the end of the bat, gave the batsman the best chance of making contact, ठीक है, तो क्या कह रहे हैं, कि क्योंकि वो under arm के नीचे ball, was bowled under arm, और ground के साथ दी जाती थी, ground के level पर, और इसी वज़ा से bat के end पे curve हुआ करता था, जिससे जो batsman है, वो कोई chance ना miss कर सके, उसको कोई chance ना miss हो, उस ball को contact ना कर पाने का, कि ऐसे इसलिए होती थी, वो curve अगेरा होता था, जिससे की ball hit कर सके, ठीक है, ये तो कभी किसी ने नहीं सोचा होगा, हर किसी को बोला होगा, oh I love cricket, oh एक लड़के से पूछलो, किसी भी गली में हर जगा पूछलो, कि अरे cricket तो क्या पसंद है, मेरको तो cricket खेलना पसंद है, ले मतलब ये unique चीज है, ठीक है, strange चीज है, कि cricket की एक अलग चीज है, strange चीज है, कि ये जो test match होते हैं, पाच पाच दिन तक भी चल सकते हैं, क्या, पाच पाच दिन तक भी चल सकते हैं, and still end, and still end in a draw, और फिर भी draw सकता है, मतलब same result है, ये फोटो में अगर आपको दिख रहा है ये ऐसे हमारे क्या होते थे, ये जो आपको अगर फोटो में दिख रहा है, ये जो फोटो है, ऐसे हमारा बैट हुआ करता था, ये क्या है, oldest cricket bat है, चीक है, आज तक का oldest cricket bat है ये बच्चो, चीक है, चलो, तो no other modern team sport takes even half as much time to complete, चीक है, कोई भी, मतलब क्या कहते हैं, कि कोई no other modern team, sport takes even half as much time to complete a football match, कोई भी, कोई भी game ले लो, कोई भी sport ले लो, जैसे cricket 5-5, 10 दिन चल जाते हैं, महिना महिना चल जाते हैं, तो बच्चो एक बात बताओ, पहले न, कोई cricket जैसा कोई game नहीं है, जो इतना time लगा रहे हैं, complete होने में, कोई ऐसा game नहीं है, ठीक है, जो हमारा baseball, baseball का जो match होता है, वो न, उसमें, 9 innings होते हैं, और उस cricket से आधे time में, वो complete हो जाते हैं, the shorter version of modern, वो क्या कहरे हैं, जो baseball है, वो क्या है, shortened version है, modern cricket का, ठीक है, ये समझ आया, बहुत बढ़ी है, अच्छा, baseball जो है, popular game है, कहाँ पर USA में, कहाँ पर बच्चो, USA में, और एक bat और ball के साथ खेली जाती है, दो teams होती है, 9 जनों की, ठीक है, और चार base होते हैं उन लोगों के पास, baseball पता होगा आप लोगों को, ठीक है, इतना समझ आया, बहुत बढ़ी है, another curious characteristic of cricket, एक और अलग, curious मतलब बहुती, बहुती मज़ेदार है ना, बहुती मज़ेदार, another curious characteristic of cricket is that, the length of the pitch is specified, यह एक और characteristic होता है cricket का, वो क्या है, कि जो length होती है हमारे pitch की, cricket के pitch की वो 22 yards होती है, क्या होती है, 22 yards होती है, but the shape or size of the ground is not, जो length होती है pitch की 22 yards होती है, लेकिन size और shape specific नहीं होता है, वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन हमारा जो length, pitch की जो length होती है, वो 22 yards होती है, most other team sports, such as hockey and football, lay down the dimensions of the playing area, जो कुछ teams होती है, जैसे की hockey, या फिर जो कुछ sports होती है, जैसे की hockey हो गया, football हो गया, वो लोग अपना playing area का क्या बनाते हैं, बच्चो area बना लेते हैं, dimension बना लेते हैं, यहाँ यहाँ तक खेल लाएं, cricket does not, cricket नहीं बनाते हैं, cricket के grounds जो होते हैं, वो oval हो सकते हैं, ठीक हैं, या फिर circular हो सकते हैं, oval जैसे की, जैसे की adled oval या फिर circular हो सकते हैं, जैसे की chipok in Chennai, हैं, है ना, तो यह आपको क्या बता रखे हैं, यह आप लोगों को stadium के नाम बता रखे हैं, A six at the Melbourne cricket ground needs to clear much more ground than it does it, ठीक हैं, अब हमारा, जो हमारा Melbourne cricket ground है, ठीक हैं, a six at the Melbourne cricket ground needs to clear much more ground than it does it, अब जो Melbourne cricket ground में जब छक्का मारना होता है, एक six मारना होता है, उसको ज़्यादा area cross करना पड़ता है, और उससे कम कहां, जतना कि उनको फिरोजशा कोटिला जो डेली में हैं, उसमें करना पड़ता है, क्योंकि ground ground पर depend करता है, matter करता है, वो कितना circular है बच्चों, वो कितना आपका कितना area dimension ले रहा है, है ना, यह आपको समझ आया, oval मतलब क्या होता है, जिसकी shape egg की तरह होती है, जिसकी shape egg की तरह होती है, ठीक है, यह देखो, पूरा circle नहीं है, पूरा circle ऐसा हो जाएगा, यह oval है, यह पूरा circle है, ओके, चलो, next, quiz आगया है, बच्चों, फिलाल quiz आगया है, तो second quiz करते हैं, तो second quiz का पहला question आप लोगों के सामने, यह रहा, the length of the pitches, अभी बताया ना, 20 yards, 22 yards, 21 yards, 23 yards, चर्टी, चर्टी बताओ, करो करो जल्दी करो बहुत बढ़ियां the length of the pitches 20 yards 22 yards 20 मुझे पता हिए तो सब नहीं कर लिया होगा अभी बढ़ाया तो नहीं इसलिए हो गया है बच्चो तो से के साथ आते next question पर the world's first cricket club was formed in Australia, in Melbourne, in Africa, in Hamilton अगर आपने ये पढ़ा होगा chapter, कुछ idea होगा तो आप के कर पाएंगे करो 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 जल्दी करो होगा है टाइम है अब बहुत पढ़ी है चलो करो, करो, जल्दी करो हो गया, time हो गया, बच्चो तो लो उसी के साथ start करते हैं, चलो explanation time पर, the length of the pitches जो length है हमारे pitch की, वो कैसी होनी चाहिए, एक second, pen start करने दो जो, the length of the pitches 20 yards, no, 21 yards, no, 23 yards, no, correct answer क्या रहेगा, option B, 22 yards, अभी बताया था, अभी बताया था, कितनी होती है, हमारे length of the pitches, 22 yards, ठीक है, उसी के साथ आते हैं, next question पर, the world's first cricket club was formed in Australia, no, in Melbourne, no, in Africa, no, in Hambleton, correct answer क्या है, option number D, is the correct answer, yeah, आजो आते हैं, फिर explanation time पर, there is a historical reason, there is a historical reason behind both these oddities, cricket was the earliest modern team sport to be codified, अचा, highlighter पहले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो, अचा, historical reason है, historical reason है, ठीक है, इस किसके yard वगेरा जो है न, 22 yard, उनका circular, circular oval, जो shape होती है, उसके पीछे, ठीक है, cricket एक earliest modern team थी, जो बनी गई थी, है ना, और जो पहले first written laws of cricket थे, 1744 में draw करे गई थे, the stated, the principles shall choose from amongst the gentlemen present two empires, two empires होने चाहिए, जो जितने भी disputes होंगे, कोई problem, कोई लडाई या वगेर होगी, वो clear करेंगे, हर कोई अपने अपने, हर कोई अपने अपने team का empires होते हैं, stumps होते हैं, बच्चों वो बड़े बड़े जो डंडे होते हैं न, है न, वो होते हैं, तो वो कहरें, जो stumps होते हैं, 22 inches high होने चाहिए, और जो bail across them, 6 inches, bail क्या होती है, मैं आप लोगों को explain करती हूँ, गुली डंडा खेला है कभी, बताती हूँ आप लोगों को highlighter हटाने है, है रुको, देखो, ये आपका ground है, ground पे आपने ये अपने तीन डंडियां लगा दी, stumps पोलते हैं जिसको, और इसके बीच जो आप कुछ रखते हो न, आप लोगों cricket खेलते हो पता होगा, है न, रख बेल होती है न, इसको, जिसको बेल कहते हैं, six inches होनी चाहिए, और ये जो हमारे stumps है, वो 22 yards होनी चाहिए, कोई अगर आप से आप पूछ ले न, cricket कितना पसंद है, तो भई, knowledge पूछ ले न, क्योंकि हर किसी कोई knowledge नी होगी, जितने आप लोगों को है, ठीके, चलो बापिस स लिए थे हैं, the ball must be between five and six ounces, बाल जो है वो पाँच से शे आउंसस के बीच में होनी चाहिए, and the two sets of stumps, and the two sets of stumps, 22 yards apart, और वो जो दोनों set होते हैं, stumps के, वो 22 yards apart होनी चाहिए, जो वर्ल्ड का बच्चो, first cricket club, the world's first cricket club was formed in Hamilton, Hamilton में बना था, 1960s में, और जो Merylbourne Cricket Club था, MCC, वो 1787 में found हुआ था, 1760s or 1770s में क्या हुआ था, it became common to pitch the ball through the air, rather than roll it around the ground, एक होते हैं, हम लोग ऐसे ball देते हैं, रोल करते हैं, ऐसे, और एक देते हैं, ऐसे, तो, ऐसे जाना चाहिए, ठीक है, समझा रही है, इससे क्या हुआ है, this change gave ballers the option of length, उस वज़े से, ballers को option मिला है, तरह तरह के ball फैकने का, तरीके से, मतलब different decorative balls नहीं, मतलब technique wise, deception through the air, मतलब पागल बना देते हैं, पागल बना देते हैं, डिसेप्ट कर देते हैं, deception through the air, मतलब, कि जो ball है, अब उसको roll नहीं करते हैं, ground पर, बट, air से आती है, ball, और variety जादर तर, फिर क्या possibility रहती है, deception की, दोका दड़ी की, कि ये ball तो, हम ऐसे spin करके दे रहे हैं, वो left के बदले right जा रही है, आप लोगों तो मजा आ रहा होगा है, विसे लड़के लोगों को, तो सब कोई बहुत मजा रहा होगा, मैं बढ़ाओ, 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 जल्दी से बढ़ाओ, आज ही chapter करते हैं, रुक जाओ, जल्दी किस बात की है, पच्छो, deception through the air, plus increased pace, pace मतलब होता है, speed, deception through the air, और एक्दम, भाग भाग कर अगर आप लोगा जब Google करना, वो बच् उनको क्रिकेट नहीं पसंद आज देखना है कि कैसे जो बाउलर्स होते हैं, वो क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, एक्दम भाग कर आते हैं, it also opened new possibilities for, अरे माम को भी idea है मतलब, ये बोल रहा है ना कि मैंने ये सच में नहीं पड़ी थी next line, और देखो उन्होंने क्या बोला, कि possibilities बढ़ गई है, spin वगएरा की, swing वगएरा की, उससे difficult हो जाती है, आपने खेला है, माम ने तो खेला है cricket, आपने खेला है, खेलना चाहिए, in response, batsman had to master timing and shot selection, तो batsman को एक्दम timing का कि कैसे आरी बॉल आरी एक्दम, जैसी बॉल आएगी, पर attack मार दो, selection होनी चाहिए, time की, अगर बॉल आ गई, बॉल पीछे wicket पे लग गई, आउट, हलकिसी touch भी हो गई है, आपकी body से तो भी आउट, तो वो selection, ढंक से होना चाहिए, कि ऐसे खड़े हो और एकदम मार रहो, जैसी बॉल आ रही है, in response, batsman had to master timing and short selection, one immediate result, है न, short selection batsman को master करना था, timing को short selection, one immediate result was the replacement of the curved bat with the straight one, एक immediate result, क्या था, की, एक second, ठीक है, एक immediate result क्या था, ये था, बच्चो, की, the replacement of the curved bat with the straight one, replace हो गया था, curved bat के बदले क्या आ गया था, हमारा straight आ गया था, है न, अब तो बता हिए, आप लोगों को, बच्चों बच्चों को बता है, the weight of the ball was limited to between 5 and half to 5, मतलब 5 से 5 सवा, 5 आउंच होनी चाहिए, और जो width होती है, bat की, वो 4 inches होनी चाहिए, 1774 में, जो first leg before law was published, इस time पर, पहले तो 2 stump हुआ करते थे, इस time पर 1744 में, third stump common हो गया, और 1718 में, 3 days had become the length of a major, 3 दिन बन गया था major match का, लेंथ बन गयी थी, 3 दिन तक तो चलता ही था match, 1780 की बात है यह, and this year also saw the creation of the first six seam cricket ball, और अब क्या, इतना हजा, मतलब इस साल भी क्या हो गया है, first six seam cricket ball हो चुकिया, मतलब बहुत जादा बढ़ चुकिया है, देखो, the paverine of the Merlebourne Cricket Club, MSC in 1874, फोटो देख लो इन लोगों की, color कर देते हैं, जिस से अच्छे से दिखेगा, black and white पे थोड़ा light color कर दो, तो वो पूरा highlight हो जाता है, देख लो, कैसे वो लोग खड़े हैं हर कोई, trace कर दिया है मैने आप लोगों के लिए, अब मजा रहा है ना, पिच्छे देख रहे हैं, बहुत बढ़िया बच्छा, चलो, उसी के साथ आते हैं, next question, question क्या आए कुछ नहीं है, chapter का explanation है, चलो, आजाओ, हाँ, if you look at the game's equipment, if you look at the game's equipment, you can see how cricket both changed with changing times, and yet fundamentally remained true to its origins in rural England, अगर आप देखो के game के equipments पर, तो आप देखते हो कि कैसे cricket change हो चुका है time के साथ-साथ, और लेकिन अपने origin से true रहा है, cricket के most important tools क्या होते हैं, natural और pre-industrial material से बनते हैं, जो bat होता है, वो leather से बनता है, twine और cock से, leather, twine और cock से बनता है, ठीके, और आज भी, नहीं कुछ नहीं है, और आज भी बच्चो, और आज भी बच्चो, bat और ball handmade होता है, industrially manufactured नहीं होता है, cricketers के लिए, handmade एक दम must must bat होते हैं, जो material होता है, bat का, वो change हो चुका है, by time, time के साथ, तो सभी change हो जाता है, बच्चो, once it was cut out of a single piece of wood, पहले तो एक ही piece का, एक ही wood का cut out होता था, अब वो दो piece का बनता है, जो blade होती है, ठीक है, which is made out of the wood of the willow tree, willow tree से बनता है, और जो handle होता है, ऐसे होता है ना हमारा, bat, यह देखो, तो यह जो handle होता है, यह जो मैंने जिस पे color कर दिया है, यह जो handle होता है, वो किस से बनता है, made out of can, that became available as European colonialist, and trading companies established themselves in Asia, और जो blade होता है, वो willow tree से बनता है, यह जो blade है, willow tree से बनता है, unlike golf and tennis, golf or tennis, के अलावा, you know, cricket जो है न, quiz आ गया, बच्चों फिर बताते हैं, ठीक है, क्विस आ गया है, फिर बताते हैं, क्विस का पहला question, यह रहा, cricket is originally an Indian game, American game, British game, या फिर Arabian game, जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी करो, जल्दी जल्दी करो, और पढ़ाई करने के बाद क्रिकेट खिलने का मन कर गया मास्क पहन कर जाना है अगर कर गया है तो ठीक है विदाउट मास्क नहीं जनहित में जारी अमिता बचन बोलते हैं ना चला आगें नेक्स्ट करते हैं फिर बच्चो क्रिकेट ओस इस प्रेजन पॉपलारिटी तो रेडियो तेलिविजिन मीडिया प्रिंच मीडिया बताओ बताओ गर्रेक्ट अंसर क्या है करो जल्दी करो होने वाला है टाइम होने वाला है बच्चो जल्दी जल्दी करो हाँ हो गया टाइम हो गया यह और चलो आज़ो फिर एक्पार एक्स्टी टाम पर एक्स्टीन करेंगे एक्रिक WILL शरर होग वालाान ऑजिननव गैम अमेरिकन गेम अ बितिश गेम अ बिटिश गे अरे बेश गेम क्या है ना इंडियन गें नहीं यह हो च्छो ऌर्ट इंडियन गेम नहीं नहीं है हांख़ बहुत बढ़िया अच्ब मुझे बहुत अच्छा लगते हैं। आप लोग कोशिश करते हैं कुछ ब्चों को ज नहीं आता है । कोशिश करने वालों की हान नहीं होता है रहना है्ली कुछist नहीं को हमेशा को शिच करते हैं। सी करेक्ट ज जो आजओ फिर देखौ रफ इन रेड़ी क्रिकट गेम बीक प्लेड ना विलेज इन दैमाल लाज देखा यहां पर इन लोगों इस टंप्स लगा रहे हैं तो आपको यहां यहां बैट वच्चो यहां बच्चे के हाथ में बॉल है ना यह आप लोगों के empires खड़े हैं देखो शायद से और यह आपके wicket keepers हैं देखो wicket keepers हैं जो यह बच्ची है जो camera में देख रही है देख रहा है ना बच्चो चलो बहुत बढ़ी है यह सब देख रहे हैं cricket match जैसे हम लोग देखते हैं समझाया इन अंकल को भी color कर देते हैं फिर दिख रहे होंगे और यह हिमाल लियाज है पहाड है अगर आपको दिख रहा है तो अब देखो दिखेगा yellow color करके चलो time waste नहीं करेंगे बच्चो time waste नहीं करेंगे जल्दी से आप लोगों को करा देते हैं देखो दिख गया ना लेकिन आप लोगों को बहुत बढ़िया चलो आते हैं बढ़ते हैं आगे आगे बढ़ते हैं चलो refuse to make its tool with industrial or man-made materials एक बाब आपस से चलते हैं देखते हैं last word क्या लिखाता हाँ क्या लिखाता क्रिक्ट हाज क्रिक्ट हाज क्रिक्ट हाज refuse to make refuse to remake its tools with industrial क्रिक्ट ने मतलब मना कर दिया था कि उसके जो tools है industrial या फिर man-made materials से जैसे की plastic fiber glass या फिर metal से नहीं बनेंगे reject कर दिया था उन्होंने मना कर दिया कि नहीं बनेंगे but in the matter of protective equipment cricket has been influenced by technological change लेकिन अब time के साथ सथ technological change आ गया है cricket में भी the invention of vulcanized rubber led to the induction of pads in 1848 अच्छा invention हुई थी vulcanized rubber की जो जिसके वज़े से pads पहनना शुरू कर दिया पता है ना हमारे पेरों पर भी हम पहनते हैं हातों पहनते हैं है ना gloves gloves पहनते हैं वो ऐसे catch करने के लिए तो बच्छो ये सारे invention हुई थी कब हुई थी 1848 में और protective gloves soon afterwards देखा आमको पता है and the modern game would be unimaginable without helmets helmets भी पहनते हैं तो पहनते हैं ना made out of metal and synthetic lightweight materials देखा तो आप ये देखो कि कितने changes आ गए हैं बच्छो चलो आगे बढ़ते हैं comprehension check करते हैं पहले cricket is originally an Indian ay ma'am ये तो आप करवा चुके हो कोई ही नी बच्छो comprehension check करने में क्या जाएग आपका cricket is originally क्या ही है तो पता है British game there is a historical reason behind both these audited is not preceding two paragraph find out words that mean the same as audited is हो करो ये practice करनी आप लोगो को ठीक है how is a cricket bat different from a hockey stick बता ही है कैसे मैं आपको बताऊंगी नहीं कैसे photo में देखा था ना आपने सबसे oldest bat कैसे outward curve था तो ये सब आप लोगों को खुद करना ये सब हम पढ़ चुके हैं यह मैं आप लोगों को पढ़ा चुके हैं ठीक है चलो क्या करना उसी के साथ उसी के साथ हम क्या करेंगे बच्चो ठीक है यह देखा मैं आप लोगों को बताऊंगी cricket के equipment कैसे हमारे बहुत important है हमारे कैसे बहुत ज़्यादा important है एक तो यह रहा हाँ cricket equipment जो most important सबसे most important most important क्या है जो है जो की वो आज भी क्या होते हैं handmade होते हैं क्या होते हैं handmade होते हैं still today natural natural and pre industrial industrial materials से हम और बचो जो बैट से हैं handmade handmade of cork leather and twine ठीक है अब तो बच्चो क्या और आ चुक है और क्या आ चुक है बच्चो प्रोटेक्टिव एक्विप्मेंट्स भी आ चुकी है प्रोटेक्टिव एक्विप्मेंट्स भी आ चुकी है जैसे की पैड ग्लोव्ज हेलमेट्स ठीक है सबसे पहले क्रिकेट कहां पर खेला गया था बच्चो क्रिकेट वोज फिर्स्ट प्लेट इन इंडिया कहां पर इंडिया में इन बॉमबे बॉमबे में खेला गया था आपकी नॉलिज के लिए बता रही हूँ जोरो एस्ट्रियन बाई दी जोरो एस्ट्रियन और पार्सी कम्यूनिटी यह सब समझ आया अब देखो मतलब यह सब हमने आज पढ़ा है बच्चो हम लोगों को फोकस करना है किसे हमारी जो क्रिकेट की स्टोरी है मैंने आपको जो भी बताया फिलाल कि कैसे हमारी हमने हिस्ट्री थी हमारी कब हमारी स्टार्ट हुई कैसे हमारी जो स्टोरी हमारा जो cricket था किसे हिमाल्याज में खेला जाता था कैसे पहले हमारा जो yard था वो कितने का होता है length of pitch होती है length of the pitch कितनी होती है 22 yards होती है अच्छा yard यहां पर लिखावा था ओके फिर बच्चो हमारा जो ground होता है cricket ground होता है बच्चो जो कैसे वो oval भी हो सकता है कैसे वो circular भी हो सकता है for example अगर आप depend करता है कि अगर Melbourne के cricket ground में हो तो वहाँ पर six मालने को कितना दूर मालना पड़ रहा है और अगर दिल्ली में कोटला में हो अगर आप लोग उस stadium में हो कोटला stadium में हो तो वहाँ पर six छोटा है क्योंकि depend करता है कि तुमारा क्योंकि हमारा yard जो है वो fix है कि वो yards जो होंगे वो 22 होंगे लेकिन हमारा जो proper ground होगा oval होगा circular होगा कितना होगा वो कोई fixed नहीं है हमारे stumps 3 होते हैं कितने inches के होते हैं 22 inches के होते हैं उसके बाद हमारे जो उपर बेल लगी वी होती है जो वो डंडियां होती है छोटी छोटी है ना उसको वो कितने की होनी चाहिए six inches की होनी चाहिए ये सब चीज़े बच्चों हम लोगों को ध्यान रखनी है ठीक है तो आगे इस chapter को continue करेंगे वापिस से फिलाल के लिए आज की class करते हैं बच्चों खतम करते हैं और फिर मिलेंगे जैसे बिए चलते चलते तरह क्या आव से बैठकर बाइठकर अराम से बैठकर पढ़ाई करेंगे